नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे PUNJAB NATIONAL BANK Share के बारे में, उसके क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं और क्या हमें targets in the upcoming time देखने को मिल सकते हैं। ये आप एक डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पैटर्न पे हम इसको देख रहे हैं। यहाँ पे आप देखेंगे 55.25 के पास हमें जो लेवल देखने को मिला था वो ये था, और उसके बाद हमें एक करेक्शन देखने को मिला। यहाँ पे आप देखेंगे तीन बड़ी कैंडल्स बनी और दोबारा से हमें इसमें एक अच्छे खासे मूव के साथ अपसाइड ट्रेंड देखने को मिला। 55.25 रुपीज़ का मैंने जिक्र इसलिए भी किया है कि 55.25 के रुपीज़ के पास हमें यहाँ पे कंसोलिडेशन 3-4 दिन तक देखने को मिला था, एग्जैक्टली उसी पॉइंट के पास में। सो अगर हम बात करें क्या स्टॉक अपसाइड ट्रेंड गया और वहाँ से हमें रिकवरी देखने को मिल रही है और रिकवरी देखने को मिली और बाद में हमें करेक्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है एक बड़ी सी इन्वर्टेड डोजी के साथ। सो नाउ क्या हमें करना चाहिए? देखिए, आपको एक चीज़ समझनी है यहाँ पे कि अगर हमें ये पैटर्न देखने को मिला है, वॉल्यूम काफ़ी अच्छा है ग्रीन कैंडल का, सो अगर हमें ये रेड कैंडल देखने को मिलती है तो हमें पैनिक नहीं करना है। पैनिक क्यों नहीं करना है? बिकॉज 55.25 रुपीज़ का बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है यहाँ पे, एक पॉइंट, दो पॉइंट। सो दो पॉइंट से हमें समझ में आता है कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल अभी भी हमारे पास बचा हुआ है। सो हम जब तक सेल नहीं करेंगे जब तक 55.25 के नीचे नहीं जाता है। आप अभी भी उसमें प्रॉफिट में होंगे, यहाँ पे कहीं खरीदा होगा, यहाँ पे कहीं खरीदा होगा। अगर आपने यहाँ पे खरीदा है तो आपको लॉस जरूर दिख रहा होगा, बट मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप यहाँ तक इसको होल्ड कर सकते हैं 55.25 तक तो, तो आपको होल्ड करना चाहिए, बिकॉज ये पॉइंट बहुत एक्जैक्टली बहुत ही अच्छा पॉइंट है। यहाँ से अगर नीचे आता है तो हम इसमें सेलिंग की सोच सकते हैं, उसके बारे में भी आपको मैं अपडेट कर दूंगा कि हमें सेल करना चाहिए या फिर नहीं। फिलहाल की अगर मैं बात करूँ दो पॉइंट सतासी परसेंट या तीन परसेंट के हमें गिरावट देखने को मिल चुकी है आज के दिन। सो आने वाले समय में अगर ये स्टॉक यहाँ से बाउंस बैक करता है तो लेवल इसके sixty five one point seventy के भी ब्रेक होने के हाईली चांस है, बिकॉज आप देखेंगे प्रीवियस टाइम से जिस तरीके का पैटर्न स्टॉक ने बनाया है वो अप साइड ट्रेंड पर है और ट्रेंड को फॉलो करना एक स्टॉक की आदत होती है। आप यहाँ पे भी देखेंगे अप साइड गया, फिर हमें डाउन साइड में ज़्यादा दिख गया, जो भी पैनिक किए होंगे उन्होंने सेल किया होगा, बट प्रॉफिट आप देखिए बहुत अच्छा बना। यहाँ पर भी सेम वही कंडीशन थी। सो 55.25 को जब तक ये ब्रेक नहीं करता है, उसके ऊपर है, तब तक हम इसमें सेफ जोन पे हैं। 55.25 के नीचे जाएगा तो हम इसमें सेलिंग की सोच सकते हैं। बाकी आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए स्टॉक में हैं तो आप बना कर रखिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट को अपनी, क्योंकि अगर थोड़ा सा हमें गिरावट भी स्टॉक में देखने को मिलती है तो भी हम इसमें पैनिक नहीं करेंगे। आने वाले समय में स्टॉक में एक अच्छा खासा मूवमेंट, target आप देख लें तो target बड़ी-बड़ी कंपनियों ने इसमें एट्टी रुपीज़ के लगा के रखे हुए हैं। सो कहीं ना कहीं अगर वो लोग इसमें इन्वेस्टमेंट बना रहे हैं तो हम भी इसमें बनाने की कोशिश कर सकते हैं और इतना तो कर ही सकते हैं कि हमें 55.25 रुपीज़ के लेवल्स तक इसको होल्ड कर लेना चाहिए। अदरवाइज़ उसके नीचे जाता है तो हम सेलिंग कर देंगे, वो हमारी किस्मत है। बट अगर वहाँ से हमें रिवर्सल देखने को मिलता है तो हम एक अच्छे खासे प्रॉफिट को भी यहाँ पे खो देने के चांसेस ज़्यादा हैं। सो अगर आप इस लेवल तक होल्ड कर सकते हैं तो बहुत बढ़िया है, वेल एंड गुड। अगर इसके नीचे आता है तो हम उसमें सेलिंग की अपॉर्चुनिटी भी बनाएंगे in the upcoming time. But अगर इसके चांसेस की बात करें तो हायर चांसेस हैं कि ये यहाँ से रिवर्स हो सकता है। सो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, subscribe to my channel for more update on this stock in the upcoming time.